अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी साहब के द्वारा कर्तव्य पथ का उद्घाटन किया गया है और आप देखेंगे कि सुभाष चंद्र बोस नेताजी की प्रतिमा का अनावरण भी किया गया है। तो इन दोनों टॉपिक पर हम लोग चर्चा, एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं और वैसे भी मुझे लगता है कि आप लोगों को एक सामान्य जानकारी के लिए इसके बारे में मालूम होना चाहिए। और आप देखिए, हमारा प्यारा भारत है, दिल्ली, नई दिल्ली हमारी राजधानी है और दिल्ली आपको बता दूं कि एक केंद्र शासित प्रदेश भी है और आप सभी जानते हैं कि यहाँ विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में आपको दो, लोकसभा में सात सीटें देखने को मिलेंगी, ठीक है। और अरविंद केजरीवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, ये भी आपको मालूम होगा। तो कर्तव्य पथ सत्ता के प्रतीक के रूप में पूर्ववर्ती राजपथ से सार्वजनिक स्वामित्व और अधिकारिता का उदाहरण होने के कारण कर्तव्य पथ में बदलाव का प्रतीक है। और पहले आप लोग जिसे राजपथ कहते थे ना, उसे आप कर्तव्य पथ के नाम से जानेंगे। और प्रधानमंत्री साहब ने कहा है कि ये गुलामी की एक तरह से हम सुधार कर रहे हैं कि राजपथ गुलामी का एक तरह से आप देखिए कि उसमें अंदाजा होता है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा उसी स्थान पर स्थापित की जाएगी जहां पराक्रम दिवस यानी कि 23 जनवरी 2022 पर होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया गया था। ग्रेनाइट से बनी यह प्रतिमा स्वतंत्रता संग्राम में नेताजी के अपार योगदान के लिए उपयुक्त श्रद्धांजलि है और उनके प्रति देश के ऋणी होने का प्रतीक होगी। श्री अरुण अरुण योगीराज जो मुख्य मूर्तिकार थे, इनके द्वारा तैयार की गई 28 फीट ऊंची प्रतिमा को अखंड ग्रेनाइट पत्थर से उकेरा गया है। इसका वजन आप देखेंगे पैंसठ मैट्रिक टन है। और ये कदम प्रधानमंत्री के दूसरे पंच प्रण के अनुरूप है जो पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के दौरान अमृतकाल में न्यू इंडिया के लिए प्रतिज्ञा की गई थी और औपनिवेशिक मानसिकता के किसी भी निशान को मिटा दें। और राजपथ के कायाकल्प की जरूरत की बात करें तो बरसों से राजपथ और सेंट्रल विस्टा एवेन्यू के आसपास के क्षेत्रों में आगंतुकों के बढ़ते यातायात का दबाव देखा जा रहा था और जिससे इसके बुनियादी ढांचे पर दबाव पड़ रहा था। और सेंट्रल विस्टा विस्टा एवेन्यू सरकार की महत्वाकांक्षी सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजनाओं का परियोजना का हिस्सा भी है और इसमें सार्वजनिक शौचालय, पीने के जल, स्ट्रीट फर्नीचर और पर्याप्त पार्किंग स्थान जैसी बुनियादी सुविधाओं का अभाव था। और इसके अलावा अपर्याप्त साइन बोर्ड, जल की सुविधाओं का खराब रखरखाव और बेतरतीब पार्किंग थी।
और साथ ही गणतंत्र दिवस परेड और अन्य राष्ट्रीय कार्यक्रमों को कम व्यवधान तरीके से आयोजित करने की आवश्यकता महसूस की गई और जिसमें सार्वजनिक आंदोलन पर न्यूनतम प्रतिबंध हो। और वास्तुशिल्प की अखंडता और निरंतरता को सुनिश्चित करते हुए इन चिंताओं को ध्यान में रखते हुए पुनर्विकास किया गया है। और राजपथ का एक संक्षिप्त इतिहास आप लोग देखें तो आप देखेंगे ब्रिटिश शासन के दौरान इसे किंग्सवे कहा जाता था और जिसे एडविन लुटियंस और नई दिल्ली के आर्किटेक्ट हार्वर्ड बेकर द्वारा 100 वर्ष से भी पूर्व एक औपचारिक मार्ग के रूप में डिजाइन किया गया था। 1911 में राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली स्थानांतरित की गई थी और उसके बाद कई वर्षों तक निर्माण कार्य जारी रहा। लुटियंस ने एक औपचारिक धुरी के आसपास केंद्रित आधुनिक शाही शहर की अवधारणा प्रस्तुत की, जिसे भारत के तत्कालीन सम्राट जॉर्ज पंचम के सम्मान में किंग्सवे नाम दिया गया था और जिन्होंने वर्ष 1911 के दरबार के घोषणा दिल्ली का दौरा किया था और जहां उन्होंने औपचारिक रूप से राजधानी को स्थानांतरित करने के निर्णय की घोषणा की थी। और इसका नामकरण लंदन में स्थित किंग्सवे मार्ग के नाम पर हुआ और जो 1905 में बनी एक मुख्य सड़क थी और जिसका नाम जॉर्ज पंचम के पिता किंग्स एडवर्ड सप्तम के सम्मान में रखा गया था। और 1947 में स्वतंत्रता के बाद इस मार्ग को हिंदी नाम राजपथ दिया गया और जिस पर जिस पर के गणतंत्र दिवस परेड होती है। और आप देखेंगे अंग्रेजों के समय हुआ था तो वो अपने हिसाब से अपना काम करेंगे, आप सभी जानते हैं। और अगर हम लोग कर्तव्य पथ और उसका महत्व देखें तो ग्रैंड कैनोपी के नीचे नेता नेताजी की प्रतिमा से लेकर राष्ट्रपति भवन तक का पूरा खंड और क्षेत्र कर्तव्य के पथ के रूप में जाना जाएगा। और कर्तव्य पथ में पूर्ववर्ती राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन भी लॉन भी शामिल होगा आपका। कर्तव्य पथ में लैंडस्केप वॉकवे के साथ लॉन लॉन और आप देखेंगे अतिरिक्त हरे भरे स्थान, नवीनीकृत छोटी छोटी नहरें, एमएनएसटी ब्लॉक, बेहतरीन साइनेज और वेंडिंग कियोस्क प्रदर्शित होंगे इसमें। इसमें ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, जल प्रबंधन, उपयोग किए गए जल का पुनर्चक्रण, वर्षा जल संचयन, जल संरक्षण और ऊर्जा कुशल प्रकाश व्यवस्था जैसी कई सुविधाएं भी देखने को मिलेंगी। और तत्कालीन राजपथ के दोनों किनारों पर पुनर्निर्मित और विस्तारित लॉन बड़ी सेंट्रल विस्टा परियोजना का हिस्सा है, जहां केंद्रीय सचिवालय और कई अन्य सरकारी कार्यालयों के साथ एक नई त्रिकोणीय संसद भवन का पुनर्निर्माण किया जा रहा है। नए संसद भवन का आपको मालूम भी होगा। वहीं अगर हम लोग सुभाष चंद्र बोस साहब की बात करें, नेताजी की बात करें, तो इनका जन्म 23 जनवरी अठारह सौ संतानवे को उड़ीसा के कटक में हुआ था। अब आप कहेंगे कि उड़ीसा को देख लीजिए, तो देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और आप लोगों को उड़ीसा देखने को मिल रहा होगा। ये आपका उड़ीसा है, भुवनेश्वर इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे इसकी सीमा आपकी आंध्र प्रदेश से लगती है, किसकी? उड़ीसा की, और झारखंड से लगती है, बिहार से लगती है।
माफ करिए, आपकी आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल, चार राज्यों से इसकी सीमा लगती है। नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा में इक्कीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ बंगाल की खाड़ी आप लोग देखते होंगे। तो यही इनका जन्म होता है। उनकी माता का नाम प्रभावती दत्त बोस बोस और उनकी माता का नाम, पिता का नाम जानकीनाथ बोस था, तो ये भी याद रखिए। और उनकी जयंती 23 जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं उनकी जयंती को। आप लोग देखेंगे कि 1919 में उन्होंने भारतीय सिविल सेवा यानी कि आईसीएस की परीक्षा पास की थी। हालांकि बाद में बॉस ने इस्तीफा दे दिया था। वह विवेकानंद की शिक्षाओं से अत्यधिक प्रभावित थे, उन्हें अपना आध्यात्मिक गुरु मानते थे। ये वन डे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि नेताजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे, तो विवेकानंद साहब। उनके राजनीतिक गुरु चितरंजन दास थे, तो ये भी याद रखिएगा। 1921 में बॉस ने चितरंजन दास की स्वराज पार्टी द्वारा प्रकाशित समाज समाचार पत्र फॉरवर्ड के संपादन का कार्यभार संभाला था। इनके कांग्रेस के साथ संबंध क्या रहे हैं? कांग्रेस आप देखिए पहले आज़ादी के लिए एक संगठन बनाया गया था, जो आजकल आप लोग राजनीतिक पार्टी देखते हैं ना, उसी की बात कर रहे हैं। 28 दिसंबर 1885 में उन्होंने बिना शर्त स्वराज अर्थात स्वतंत्रता का समर्थन किया और मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट का विरोध किया, जिसमें भारत के लिए डोमिनियन के दर्जे की बात कही गई थी। और ये कहते थे कि डोमिनियन दर्जा नहीं चाहिए, हमें पूरी आज़ादी चाहिए। और उन्होंने 1930 के नमक सत्याग्रह में सक्रिय रूप से भाग लिया, जो गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। और 1931 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के निलंबन और गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने का इन्होंने विरोध किया था। 1930 के दशक में वह जवाहरलाल नेहरू और एम एन रॉय के साथ कांग्रेस की वाम राजनीति में संलग्न हो गए थे, शामिल हो गए थे। बॉस वर्ष 1938 में हरिपुरा में कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। उन्नीस सौ उनतालीस में त्रिपुरी में उन्होंने गांधी जी के उम्मीदवार पट्टाभी सीतारमैया के खिलाफ फिर से अध्यक्ष पद का चुनाव जीता था। और आपको बता दूं, इस हार को गांधी जी ने अपनी हार बताया था। इसके बाद आप देखिए कि बॉस साहब ने, नेता साहब ने, नेताजी ने इस्तीफा अपना दे दिया था। उन्होंने एक नई पार्टी बनाई थी, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य अपने गृह राज्य बंगाल में राजनीतिक वामपंथ और प्रमुख समर्थन, आ, समर्थन आधार को मजबूत करना था। भारतीय राष्ट्रीय सेना की बात करेंगे हम लोग तो वह जुलाई 1943 में जर्मनी से जापान नियंत्रित सिंगापुर पहुंचे। वहां उन्होंने अपना प्रसिद्ध नारा दिल्ली चलो जारी किया था। और ये भी पूछ लेता है कि दिल्ली चलो किसने कहा था, तो याद रखिए बॉस साहब ने।
21 अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद सरकार और भारतीय राष्ट्रीय सेना के गठन की घोषणा की थी। और भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन पहली बार मोहन सिंह और जापानी मेजर इविची फुजिवारा के नेतृत्व में किया गया था। और इसमें मलाया वर्तमान मलेशिया अभियान के दौरान सिंगापुर में जापान द्वारा कैद किए गए ब्रिटिश भारतीय सेना की युद्ध बंदियों को शामिल किया गया था। साथ ही इसमें सिंगापुर की जेल में बंद भारतीय कैदी और दक्षिण पूर्व एशिया के भारतीय नागरिक भी शामिल थे। इनकी सैन्य संख्या बढ़कर आप देखें पचास हजार हो गई थी। और आईएनए ने वर्ष 1944 में इम्फाल और बर्मा में भारत की सीमा के भीतर मित्र देशों की सेनाओं का मुकाबला भी किया था। नवंबर 1945 में ब्रिटिश सरकार द्वारा आईएनए के सदस्यों पर मुकदमा चलाए जाने के तुरंत बाद पूरे देश में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन भी हुआ था। और अगर हम लोग नेताजी की डेथ की बात करें तो आप देखेंगे कि 1945 में ताइवान में विमान दुर्घटना ग्रस्त उनकी मृत्यु हो गई थी। हालांकि अभी भी उनकी मृत्यु के संबंध में कई राज छिपे हुए हैं और जांच भी नहीं हुई। तो कई लोग कहते हैं कि उसमें असल में नेताजी थे ही नहीं, बोस साहब थे ही नहीं। कई लोग कहते रहते हैं कि यूपी में एक बाबा के रूप में बहुत समय तक वो देखे गए हैं। तो ये चलता रहता है, ये कई इस तरह की घटनाएं हैं मतलब उनके बारे में। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी रखिएगा इस टॉपिक के बारे में, और नेताजी के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग रखिएगा, ठीक है। जिस तरह के क्वेश्चंस आप देखते हैं सिविल सर्विस हो, स्टेट PCS हो, या वनडे एग्जाम होते रहते हैं, आप देखते हैं सेंट्रल लेवल पर भी होते रहते हैं, आपके स्टेट लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते रहते हैं, उनमें क्वेश्चंस पूछ लेता है।